नमस्कार दोस्तों, मैं नगीना शर्मा बोकारो से BOKARO GARDEN में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, यहाँ जो आप पौधे देख रहे हो ये रेन लिली का पौधा है। अभी अभी बरसात के दिनों में ये ढेरों फ्लावर इसमें से निकले थे, मैंने वीडियो भी आपसे शेयर की थी, लेकिन अभी ये डोरमेट में चला जाएगा। मेरे एक व्यूअर्स ने डिमांड किया है कि आप रेन लिली को कैसे सेव रखते हैं ताकि अगले साल नेक्स्ट समय में फिर ये काम में आए, तो इस पर वीडियो डालो। तो मैं आज उसी को करूँगी, लेकिन इससे पहले मैं बता दूं कि आप यहाँ देख रहे होंगे इस तरह से जो सूखे हुए पत्ते इसमें दिख रहे हैं, इस तरह का ये पूरा का पूरा सूख करके समाप्त हो जाता है। अभी जो आपको हरे भरे दिख रहे हैं ये फिर वो सूखने के बाद दोबारे ये निकल गए हैं। तो ऐसे जब दोबारे फिर से उसमें नन्हे पौधे निकल जाएं तो इसको रहने नहीं देनी है, ये एनर्जी लेते रहेंगे, फिर से इनको काट कर हटा देनी है। तो चलते हैं और कैसे सेव करते हैं इस पर आगे हम लोग बातें देखते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले ये जो नए नए निकल गए हैं इनको हटा देनी है, इनको रहने नहीं देना है। और इसको हटाने के बाद आपको अच्छी तरह से इसको मल्चिंग कर देनी है, इसको रहने नहीं देना। दोबारे फिर ये निकल आएंगे तो दोबारे निकलने पर भी फिर इनको हटा देनी है। दोस्तों, इसकी कटिंग मैंने कर दी है, काट कर यहाँ निकल गए हैं। अब इससे भी आप चाहो तो मल्चिंग कर ले सकते हो, लेकिन मैं इसमें मेरे पास बहुत ज़्यादा नहीं है क्योंकि मैं पहले भी काट चुकी थी। तो इसको आप कोई भी सूखे पत्ते वगैरह हो, धान की भूसी हो या फिर कोकोपीट हो, उससे इसकी मल्चिंग कर दें। दोस्तों, मैंने मल्चिंग करने के लिए यहाँ कोकोपीट ले ली है और इसमें मैं साफ नामक जो ये फंगिसाइड मेरे पास है उसको मैं इसमें डालकर मिला देती हूँ। आप भी इसमें जो भी फंगिसाइड आपके यहाँ मिलता हो, आपके प्रश्न आते हैं कि मेरे यहाँ ये साफ वाली फंगिसाइड नहीं मिलती है, तो कोई ज़रूरी नहीं है कि इसी का उपयोग करो। जो भी फंगिसाइड आपके यहाँ मिलती होगी उसको आप चाहो तो उपयोग कर सकते हो। इसको अच्छी तरह से इसमें मिला देनी है क्योंकि इसमें फंगस वगैरह न लगे। और इसको अब आपको बनाने के बाद, इसमें मल्चिंग करने के बाद अब क्या करने हैं आपको कि इसको छाए वाली जगह में, जहाँ बहुत ज़्यादा धूप नहीं आती हो, छाए वाली जगह में रखो। साथ ही इसमें पानी की बात कर लेते हैं, धूप तो नहीं ही लगानी है, इसमें पानी की बात कर लेते हैं। तो पानी भी इसमें न के बराबर देनी है। आप अच्छे से इसका चेक कर लिया करो, जब पूरी तरह से सूख जाए तभी इसमें पानी देनी है। दोस्तों, यहीं पर मैं एक बात आपसे शेयर करते हुए आगे बढ़ रही हूँ कि मेरे व्यूअर्स ने का कहना था कि अगर मैं ऐसे करती हूँ तो ये जो पॉट है मेरे इसमें इंगेज रह जाते हैं, तो कोई ऐसा इंतजाम बताओ जिससे कि मुझे मेरा पॉट खाली हो जाए, क्योंकि बड़े बड़े बिल्डिंग में बालकनी में लोग गार्डनिंग करते हैं तो ढेर सारे पॉट रखना संभव नहीं होता है। बल्ब निकालने में दोस्तों केयर ये रखनी है कि बल्ब जब हम निकाले सॉइल में से तो कटे नहीं, और इसके बाद 2 दिन तक इसको कहीं छाए में रख के सुखा लेनी है। फिर आपको इसमें अभी देख रहे होंगे कि इसमें फिर से नए पौधे निकलने शुरू हो गए हैं। लेकिन मैं यहाँ पर एक चीज़ और आपको शेयर कर दूँ, ये मेन बल्ब है जो पहले का है, बड़ा वाला है, लेकिन आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर फिर छोटे छोटे बल्ब भी ये बन रहे हैं। ये देखो, तो एक बल्ब से कई बल्ब ये बन के तैयार हो जाते हैं। ये भी आपको देखने को मिल सकती है। ये देखो, यहाँ भी बल्ब है, यहाँ भी है, इसमें भी अभी बनने जा रहा है। इस तरफ आप देख रहे होंगे कि इसका बल्ब बन रहा है। तो इसको निकालने के बाद इसको आप कट कर दें और 2 दिन इसको सूखने के लिए छाए वाली जगह में रखें। इसके बाद इसके जो रूट है इसको भी हटा दे सकते हैं, थोड़ी सी हटा दे सकते हो या नहीं भी हटा सकते हो। इसमें पहले ये जो फंगिसाइड है इसको लगा देते हैं। मैं बर्तन लाना भूल गई हूँ तो मैं हाथ में ही रख के लगा देती हूँ, क्योंकि मेरे पास 2 ही हैं। मैंने 2 ही मतलब बल्ब निकाले हैं, बाकी बल्ब मैं गमले में ही पॉट में ही सेव कर लूँगी। इसके बाद जो कोकोपीट आपने रखे हैं उसमें भी फंगिसाइड, जो भी फंगिसाइड आपके पास हो उसको इसमें अच्छी तरह मिला दीजिए। मिलाने के बाद इसको इस डब्बे में कोकोपीट को फंगिसाइड मिला हुआ है इसमें इसको डाल दें। डालकर और इसमें मेरे पास जो बल्ब है आप देख रहे होंगे छोटे छोटे इसमें बल्ब में भी और नन्हे नन्हे बल्ब भी आ रहे हैं। तो इसको इस पर डाल देनी है और ऊपर से इसमें और भी कोकोपीट इसमें डालकर इसको भर देनी है। दोस्तों बस इतना ही कुछ करना है। इसके बाद आपको इसे कहीं छाए वाली जगह में रखनी है, धूप में नहीं रखनी है। और इस तरह से ये आपके बल्ब सेव हो जाएंगे और फिर नेक्स्ट ईयर ये काम आएंगे। तो दोस्तों इसी के साथ मैं चलती हूँ, फिर अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप सबों को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और मेरे बच्चों को मेरा बहुत बहुत।